नमस्कार दोस्तों, मैं हूं MANOJ KUMAR और आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं यूजर फॉर्म में पावर बटन का यूज किस तरह से करते हैं। ठीक है, जैसे यहाँ पे क्या लिखा हुआ, ऑन लिखा हुआ। ठीक है, अगर मैं यहाँ पे प्रेस कर रहा हूँ तो देखिए यहाँ पे लिखा गया ऑफ और यहाँ आपका रीडिंग चालू हो गया। ठीक है, फिर से यहाँ ऑफ लिखा हुआ, मैं इसको ऑफ कर दे रहा हूँ तो देखिए रीडिंग स्टॉप हो गया और यहाँ पे लिखा गया ऑन। ठीक है, और इसका जो ऑन जैसे है इसका कलर चेंज हो रहा है, ऑफ जैसे आया इसका कलर चेंज हो रहा है। ठीक है, तो और आपका जो है ये रीडिंग जो है स्टार्टिंग से देखिए ऑटोमेटिक जो है बढ़ रहा है। ठीक है, ऑफ किया तो ऑफ हो जाता है। ठीक है, तो ये जो ToggleButton है, ठीक है, ये बटन किस तरह से बनाया हूँ और यूजर फॉर्म में आप इसको देखेंगे। ठीक है, तो इस वीडियो में पर पूरा डिटेल में बताऊंगा कि ये जो है किस तरह से नंबरिंग का ऑटोमेटिक ये जा रहा है, किस तरह से बनाया हूँ, क्या है नहीं है, पूरा डिटेल में हम लोग देखेंगे। अगर ऑफ करेंगे तो स्टॉप होगा, ऑन करेंगे तो चालू होगा। ठीक है, तो मैं इसको क्या कर रहा हूँ, क्लोज कर दे रहा हूँ अभी। ठीक है, क्लोज करके मैं आपको एक नया सीट में जो मैं इस सीट को भी जो है पूरा क्लोज कर दे रहा हूँ। ठीक है, इस यूजर फॉर्म को क्या कर रहा हूँ, क्लोज कर दे रहा हूँ और नया सीट में जो है आपको इसको बना के दिखाता हूँ। ठीक है, तो ये किस तरह से काम करेगा नहीं करेगा पूरा डिटेल में हम लोग देखने वाले हैं आज। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे क्या है, एक नया सीट है और इसमें मैं यूजर फॉर्म का ToggleButton का यूज करना दिखाऊंगा। ठीक है, उसके लिए क्या करेंगे, तो उसके लिए सबसे पहले हम लोग कहाँ जाएंगे, यहाँ पे डेवलपर टैब में जाएंगे। ठीक है, डेवलपर टैब में जाने के बाद आपको कहाँ जाना है, विजुअल बेसिस में, जो कि हम लोग रेगुलर जानते हैं। डेवलपर टैब में जाने के बाद विजुअल बेसिस में, ओके, विजुअल बेसिस में जब आ जाएंगे तो यहाँ पे आएगा इंसर्ट, ओके, और इंसर्ट में कहाँ जाएंगे, यूजर फॉर्म। ओके, तो यहाँ पे देखिए क्या आ गया, यूजर फॉर्म आ गया। ठीक है, यूजर फॉर्म आने के बाद आप क्या करो, यहाँ पे क्या करेंगे, आ, टूल बॉक्स आ गया। इस टूल बॉक्स में जो है क्या है, यहाँ पे है ToggleButton. क्या है ये, ToggleButton. ठीक है, तो इस ToggleButton को किस तरह से यूज करेंगे उसके लिए मैं यहाँ पे बता रहा हूँ। सबसे पहले मैं यहाँ पे एक टेक्स्ट बॉक्स डाल देता हूँ। ठीक है, यहाँ पे क्या किया, एक टेक्स्ट बॉक्स डाल दिया और टेक्स्ट बॉक्स का क्या कर रहा हूँ, तो प्रॉपर्टीज को थोड़ा चेंज कर दे रहा हूँ। और टेक्स्ट बॉक्स में यहाँ पे अगर आएंगे तो आप यहाँ पे जो है इसका फ्रंट जो है, फ्रंट को जो है मैं चेंज कर रहा हूँ, यहाँ पे थोड़ा बोल्ड कर दे रहा हूँ और इसको आप चाहे तो अपने अनुसार जितना भी चाहिए, 24 लीजिए, 20 लीजिए, जो भी लीजिए ले सकते हैं। ठीक है, अगर मैं यहाँ पे इसको प्रीव्यू देखूँ तो यहाँ पे देखिए प्ले में जाके यहाँ पे इस तरह से आपको जो है दिखेगा, लेकिन मुझे ये टेक्स्ट क्या चाहिए, मिडिल में चाहिए। ठीक है, तो मिडिल में करने के लिए क्या करेंगे, उसके लिए आप तो इसमें क्या टेक्स्ट को क्या चाहिए, मिडिल में रहना है। ठीक है, तो आप क्या करो, यहाँ पे जो टेक्स्ट बटन है इसमें इसका प्रॉपर्टीज में जाइए और प्रॉपर्टीज में स्क्रॉल बार नीचे करके आप देखेंगे तो यहाँ पे क्या है, टेक्स्ट अलाइनमेंट का एक ऑप्शन है और यहाँ पे आप जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पे क्या है, फॉर सेकंड वाला ऑप्शन जो है आप सेलेक्ट कर लो, इसमें लिखा हुआ है अलाइनमेंट सेंटर, आपको सेंटर में यहाँ पे कीजिए तो सेंटर में आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ जो है हम लोग टेक्स्ट बटन ऑलरेडी डाल चुके हैं। नेक्स्ट कौन सा बटन डालेंगे, नेक्स्ट जो है यहाँ पे क्या है, ToggleButton, ठीक है। ToggleButton यहाँ पे जो है इसको लेके मैं यहाँ पे ToggleButton डाल रहा हूँ, ओके। ToggleButton का यहाँ पे आ गया। ToggleButton का जो है आप यहाँ पे कैप्शन है, कैप्शन को आप चेंज कर दो। कैप्शन को चेंज करके मैं लिख रहा हूँ ऑन, ओके। और इसका जो अगर फ्रंट साइज आप इसमें भी चेंज करना चाहते हो तो यहाँ से क्या कर दीजिए, चेंज कर दीजिए, ठीक है। अगर ओके कर रहे हैं, ठीक है, तो देखिए यहाँ पे लिखा गया, ठीक है। यहाँ पे और इसका कलर भी आप चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से जो है क्या है, बैक कलर यहाँ ऑप्शन है, और बैक कलर में जाने के बाद जो है आप यहाँ से इसका पैटर्न में जाके आप यहाँ से कलर चेंज कर दीजिए, ठीक है। तो अभी देखिए कि ये जो है बटन किस तरह से दिखता है। यहाँ से अगर प्ले और बटन ओपन करते हैं, देखिए ऐसा दिख रहा है, ठीक है। आप जो भी लिख रहे हो, एंट्री कर रहे हो यहाँ पे, और यहाँ देखिए, ठीक है, ऑफ ऑन, ठीक है, इस तरह से आपको दिखा रहा है यूजर फॉर्म, ओके। अभी क्या करना है, इसके लिए प्रोग्रामिंग करना है, ठीक है। प्रोग्रामिंग पार्ट में क्या क्या, डिजाइन पार्ट में बता दिया हूँ। प्रोग्रामिंग में क्या करना, ये जो यूजर फॉर्म है अभी, ठीक है, आप यहाँ पे यूजर फॉर्म पे आप डबल क्लिक करो, ठीक है। जैसे यूजर फॉर्म पे डबल क्लिक करेंगे तो आपको एक इस तरफ से एक यूजर फॉर्म क्लिक करके आएगा। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे जैसे क्लिक लिखा हुआ है, ठीक है, तो यहाँ पे जो एरो है क्लिक के आसपास में, इसको आप क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे मिलेगा क्या है, इनिशियलाइज, ओके। तो आप जो है इस पे क्लिक कर दीजिए, ठीक है। क्लिक करने के बाद आपको यूजर फॉर्म इनिशियलाइज करके आएगा, ओके। और आप यहाँ पे लिख दो, क्या लिखेंगे, me dot text box one, okay, dot text equal to one, okay, बस इतना ही लिखेंगे, ठीक है। अगर इसको आप प्ले करो, देखो क्या होगा, यहाँ पे जो है डायरेक्टली वन लिखा हुआ मिलेगा, ठीक है। मैं सिर्फ इतना के लिए किया हूँ, यहाँ पे वन आना चाहिए। जब भी आप यहाँ पे क्लिक करो तो आपका जो है यूजर फॉर्म में यहाँ पे क्या होना चाहिए, वन लिखाना चाहिए, ओके। तो चलिए इसके लिए हो गया, इसको आप डिलीट कर दो, ये पार्ट्स को नहीं चाहिए मुझे, ओके। चलिए ये काम कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट क्या चाहिए मुझे, टगल प्रेस के लिए करना है। और यहाँ पे जो देखिए क्या है, यूजर फॉर्म में चलेंगे यहाँ पे, और नेक्स्ट क्या करना है आपको, और ToggleButton, ये ToggleButton है, तो आप इस पे क्या करो, डबल क्लिक करेंगे तो यहाँ पे क्या है, ToggleButton का आ गया है क्लिक करके, ओके। इसके लिए मैं थोड़ा सा स्टार्टिंग में एक मान ले रहा हूँ, equal to for I equal to one to five thousand. मैं फाइव थाउजेंड तक जो है इसको रन करना चाहता हूँ सपोज, तो one equal I equal to one to five thousand, okay. उसके बाद लिख रहा हूँ if me dot toggle button one okay dot value value equal to true true then then me dot toggle button one dot caption equal to off, ठीक है। जब आपका जो ट्रू वैल्यू हो तो आपका जो कैप्शन जो है वो क्या होना चाहिए, ऑफ पोजीशन में होना चाहिए, ठीक है। उसी टाइप से चलिए इसको मैं कॉपी कर ले रहा हूँ एक बार फिर से, ठीक है, और सेम मैं यहाँ पे पेस्ट कर रहा हूँ, कॉपी नहीं हुआ। आपका क्या होना चाहिए, कैप्शन में जो है आपका बटन का नाम जो है बदल जाना चाहिए जब वो ट्रू रहे तो। और उसके बाद जो है मुझे कलर भी चाहिए, तो यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ V dot ToggleButton one dot back back colour back colour equal to V B red, okay. तो बैक कलर जो है वी रेड होना चाहिए, ठीक है। उसके लिए क्या है, देखिए प्ले कर रहा हूँ, देखिए क्या होता है, यहाँ पे कुछ एरर आ रहा है, ठीक है। अभी देखता हूँ और भी इसको कर ले रहा हूँ थोड़ा। तो मेरा मकसद क्या है, यहाँ पे जो है आपका, अगर मैं यहाँ प्रेस करूँ मतलब कि रन पे, तो ये जैसे ही प्रेस किया तो ये जो है ऑन के जगह ऑफ लिखा जाना चाहिए, ये ग्रीन के जगह जो है रेड होना चाहिए, ठीक है। उसी के लिए मैं दिया हूँ। तो उसके लिए क्या करेंगे, जैसे रेड हो जाना चाहिए, ठीक है, तो अभी क्या करना चाहिए, रेड होना चाहिए। अगर ये नहीं है, ऐसा नहीं हुआ, ठीक है, अगर वो ऑन नहीं रहा, Else Else, और दूसरा क्या होना चाहिए, ठीक है, अगर ये नहीं रहा तो आपको क्या होना चाहिए, कैप्शन जो है आपको यहाँ पे ऑन होना चाहिए, ओके। और यहाँ जो है रेड के जगह जो है बैक कलर क्या होना चाहिए, ग्रीन होना चाहिए। क्या होना चाहिए, ग्रीन होना चाहिए, ठीक है। ग्रीन होने के बाद जो है आपको जो है यहाँ पे End If कर दो, ओके, End If कर दो, और यहाँ पे Next आई कर दो, ठीक है। अभी देखता हूँ ये किस तरह से काम करता है। अगर मैं इसको प्ले बटन पर प्रेस किया तो देखिए यहाँ पे ऑन बटन प्रेस किया, ठीक है, तो यहाँ पे कुछ एरर आ रहा है, क्या एरर आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे बैक कलर जो है कुछ रॉन्ग है, यहाँ पे मैं चेंज करता हूँ इसको। अगर मैं इसको चेंज करूँगा तो क्या चेंज करना है, यहाँ पे बैक कलर। तो यहाँ पे एरर क्यों आ रहा है, क्योंकि कलर ऑफ यहाँ पे क्या है, ओ मिस कर दिया था, ओके। तो और यहाँ पे भी आप ओ मिस कर दिया, ओके। तो अभी इसको आप रन कीजिए, तो रन कीजिए, देखिए क्या हो रहा है। जैसे आप यहाँ पे ऑन प्रेस कर रहे हो तो यहाँ पे ऑफ हो गया, रेड कलर हो गया। फिर से प्रेस कीजिए तो यहाँ पे ऑन हो गया और ग्रीन कलर हो गया, ठीक है। इसी के लिए जो हम लोग यहाँ पे जो है कोडिंग डाले हैं, क्या किए हैं, आप यहाँ पे लिखिए ऑन है तो ऑन ऑप्शन ऑन लिखेगा और इसका कलर क्या होना चाहिए, ग्रीन होना चाहिए। और यहाँ पे ऑफ है तो उसका कलर क्या होना चाहिए, रेड होना चाहिए, ठीक है। इतना लिखा, इतना लिखने के बाद, इतना लिखने के बाद क्या करेंगे हम लोग, End If कर दिए हैं। Next क्या होना चाहिए, वहाँ पे टेक्स्ट जो है वो भी चेंज होना चाहिए। टेक्स्ट चेंज होने के लिए क्या लिखेंगे, यहाँ पे if me dot text box one okay dot text, ये टेक्स्ट क्या होना चाहिए, अगर लेस देन और इक्वल टू फोर ट्रिपल नाइन होगा, ठीक है, फोर ट्रिपल नाइन होगा and okay me dot toggle button one dot caption equal to off, अगर ये ऑफ कंडीशन में रहा तो क्या होना चाहिए, then me dot text button one dot text equal to होना चाहिए इतना प्लस वन, ठीक है। उसमें ऐड होना चाहिए, एक जुड़ना चाहिए, जैसे लेस रहा तो एक जो है उस पर घट जोड़ना चाहिए और ये जो है रिपीटेड होता रहेगा, ठीक है। DoEvents, DoEvents, ठीक है, ये जो है आगे की ओर एक ही साथ चलता रहेगा, DoEvents, ओके। और ये जो है उसके बाद जो है DoEvents कर देंगे, उसको कर देंगे End If, और उसके बाद जो इफ बटन जो है आपका क्लोज होना चाहिए और Next में जो है वो आई रिपीट होना चाहिए। और जो है उसके बाद क्या होना चाहिए, अगर फॉल्स रहा, ठीक है, me dot toggle button one dot value value equal to equal to false, और क्या होना चाहिए, Me.ToggleButton1.Caption, caption equal to on. अभी मैं देखिए क्या किया हूँ, यहाँ पे थोड़ा सा बता रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे अगर जो मैं कंडीशन अप्लाई किया हूँ वो क्या है, अगर आपका जो है टेक्स्ट बॉक्स का वैल्यू जो है लेस देन 499 रहा तो वो ऑफ लिखाएगा, ठीक है। और अगर यहीं पे अगर फॉल्स रहा तो उस कंडीशन में क्या होना चाहिए, फॉल्स रहा तो ये जो है कैप्शन वो चेंज होके ऑन हो जाएगा ऑटोमेटिक, ठीक है। तो चलिए चलते हैं, इसको रन करके दिखाता हूँ किस तरह से रन कर रहा हूँ, ठीक है। अगर यहाँ पे प्रेस किया, ठीक है, और यहाँ पे देखिए अगर ऑन बटन प्रेस किया तो यहाँ पे क्या कुछ, अच्छा यहाँ पे रॉन्ग आ रहा है क्योंकि यहाँ पे मैं टी ई एक्स टी होना चाहिए टेक्स्ट, ओके। अभी रन करता हूँ इसको, देखिए, ठीक है। और यहाँ पे रन किया तो देखिए आ, क्या हो रहा है कि जैसे आप यहाँ पे रन बटन पे प्रेस करोगे तो यहाँ पे वन आ गया है और यहाँ ऑन लिखा हुआ है। जैसे ऑन पे आप प्रेस करेंगे तो देखिए ये नंबर जो है बढ़ रहा है ऑटोमेटिक, ठीक है। अगर आप यहाँ पे प्रेस करके करेंगे तो ये ऑफ हो गया, नंबर जो है स्टॉप हो गया, ठीक है। तो ऑन रहा तो ये जो है नंबर ऑटोमेटिक ये बढ़ता रहेगा। कब तक बढ़ेगा, तो 5000 आपने लिमिट सेट किया है वहां तक ये बढ़ेगा, ठीक है। और यहाँ पे जैसा ऑफ कर रहे हैं ऑन कर रहे हैं यहाँ पे होता रहेगा, और वंस ये 5000 तक रीच हो जाएगा, ठीक है, तो इसके बाद ये बटन ऑटोमेटिक जो है ग्रीन होगा, ठीक है। ऑटोमेटिक ग्रीन होके आपका जो है ये विंडोज क्लोज होगा, ठीक है। तो देखिए क्या हो रहा है, यहाँ पे जा रहा है, काम कर रहा है ठीक ठीक से। तो आपको पता चल गया है कि मैंने किस तरह से ToggleButton का यूज करके इस वीडियो को बनाया और यूजर फॉर्म में ToggleButton किस तरह से बनाते हैं, ठीक है। तो कुछ डाउट हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखिए, ठीक है। और ओके, और इससे कुछ भी जैसे यहाँ पे देखिए अभी 4900 तक आएगा तो यहाँ से ये ऑटोमेटिक जो है ग्रीन में चेंज होगा, ठीक है। तो इस वीडियो में बस इतना ही और मिलते हैं कुछ न्यू आइडिया न्यू ट्रिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू.